नमस्कार दोस्तों, मैं हूं NAMRATA BHADAURIAIndian YouTuber और आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि गर्मियों का मौसम आ चुका है और इस मौसम में हो जाता है मच्छरों का प्रकोप, और ऐसे में मच्छर को भगाने के लिए आप लोग मॉस्किटो यूज करते हैं, मार्केट के प्रोडक्ट यूज करते हैं, लेकिन दोस्तों वो होते हैं जहरीले, जो कि वो हमें हमें भी नुकसान करते हैं, हमारे बच्चों को भी नुकसान करते हैं। तो आप घरेलू चीज़ों का यूज करके घर से मच्छर को भगा सकते हैं, वो भी हमेशा हमेशा के लिए। आप एक जरा सा नुस्खा कर लेना और इस नुस्खे से आपके घर के सारे मच्छर भाग जाएंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करना, दोस्तों में शेयर कर देना, चैनल को subscribe कर लेना। subscribe करना उसके बगल में जो बेल का आइकन है प्लीज़ आप उसे जरूर प्रेस करना, साथ ही साथ ऑल पर प्रेस करना। इससे होगा ये जो मैं नई वीडियो अपलोड करूँगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिलेगा सबसे पहले। तो दोस्तों सबसे पहली सामग्री हमें लेनी है, ये है लहसुन। आपको अपनी किचन में ही सारी सामग्री मिल जाएगी और इसके कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है जो मैं नुस्खा आपको बता रही हूँ। तो दोस्तों आप इस तरीके से लहसुन की 3 से 4 कली ले लें। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने करीबन 3 कलियाँ लहसुन की ले ली हैं और इनका हमें छिलका नहीं निकालना है, इसको ऐसे ही हमें कुचल लेना है, यानी कि हल्का सा इसको क्रश कर लेना है, आपको ज़्यादा महीन यानी बारीक नहीं करना है। तो ये देखिए इस तरीके से आप इसको क्रश कर लें। तो ये देखिए इसको मैंने हल्का सा कुचल दिया है, यानी कि तो अब इसके बाद हम क्या करेंगे, इसको इसको रख देंगे एक साइड में और इसके बाद में हमें लेना है इस टाइप का एक देलिया। आपके यहाँ जो भी बोला जाता होगा, मेरे यहाँ ये इसको देलिया बोलते हैं। और अगर आपके पास में ये नहीं है तो आप कोई सा भी यानी कि चीनी मिट्टी का बर्तन ले लीजिए, या फिर आपके पास वो भी नहीं है तो फिर आप किसी स्टील की कटोरी ले लीजिए कोई सी। तो अब इसमें हम डालेंगे ये अजवाइन। अजवाइन हमें डालना है आधा चम्मच। तो ये देखिए इसमें मैं अजवाइन डाल दे रही हूँ। आप अगर बड़ी कटोरी लें तो उसमें थोड़ा ज़्यादा भी डाल सकते हैं। रेशियो यानी कि जो क्वांटिटी है सामग्री की, आप कम ज़्यादा भी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। दोस्तों ये अजवाइन की महक आप सभी लोग जानते हैं, जब हम ही लोग अजवाइन किसी खाना वगैरह में डाल देते हैं तो उसकी कितनी खुशबू आती है तेज़। अब इसके बाद में इसमें हम डाल देंगे यही यानी कि कुचला हुआ कूटा हुआ ये लहसुन। अब इसके बाद में इसमें तीसरी सामग्री हम डालेंगे, वो है दोस्तों ये घी। अगर आपके पास में घी नहीं है तो आप क्या करें, इसमें सरसों का तेल भी डाल सकते हैं, आप नीम का तेल डाल सकते हैं। नीम का तेल तो होगा ही होगा, मार्केट में भी मिल जाता है। तो इनमें से आप कोई चीज़ यूज कर लें। आप दोस्तों जब मार्केट के मॉस्किटो वगैरह लेकर के आते हैं तो उसमें भी पैसे आपके खर्च होते हैं, और घी वगैरह तो आपके घर में ही आप लोग रोटी वगैरह में खाते होंगे, तो थोड़ा सा घी डाल दीजिए। अब इसको हम इस तरीके से मिक्स कर लेंगे। दोस्तों आप इसको ट्राई करना और आप देखना रिजल्ट आपको तुरंत दिखेगा, देन देयर.
तो इस तरीके से इसको हम मिक्स कर देंगे तीनों चीज़ों को, घी, अजवाइन और लहसुन। अब इसके बाद में चौथी सामग्री हम इसमें डालेंगे, वो है दोस्तों कपूर। ये देखिए, ये कपूर मैंने पूजा वाला लिया है और ये मार्केट में आराम से मिल जाता है। बहुत से भाई बहन पूछते हैं कपूर कैसा होता है, तो ये देखिए इस तरीके से कपूर आपको लेना है। और कपूर आपको इस तरीके से यानी कि इस टैबलेट टाइप में भी मिलता है और चौकोर पीस में भी ये आते हैं, कई तरीके से आते हैं ये कपूर, आप कोई भी सा भी मार्केट से ले लें। तो चलिए मैंने आपको कपूर भी दिखा दिया है। अब हमें इसमें कपूर कितना यूज करना है वो भी मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले इस कपूर को मैं डिब्बी में कर दूँ, नहीं तो फिर ये ख़राब हो जाता है। तो चलिए यहाँ पे हम दो कपूर का हम बना लेंगे पाउडर, इसका हम बनाएंगे पाउडर, ये देखिए इस तरीके से। और इस पाउडर को भी हम इसी सामग्री में डाल देंगे। दोस्तों कपूर और ये सारी चीज़ें मिल करके जो महक इसमें से स्मेल निकलती है ना, उसी से मच्छर आपके मच्छर भागेंगे आपके घर से। एक एक कमरे से मच्छर भाग जाएंगे, आपके पूरे घर से मच्छर गायब हो जाएंगे। दोस्तों जैसा कि गर्मियों का मौसम आ चुका है और ऐसे में मच्छर बहुत ज़्यादा हो जाते हैं और साथ ही साथ बीमारियां भी फैलती हैं मच्छरों से। तो आप जब पहले से ही आप अपना बचाव करके चलेंगे तो कभी बीमार नहीं पड़ेंगे। तो चलिए अब इसमें मैंने दो कपूर का पाउडर डाल दिया है। अब इन सभी चीज़ों को हम फिर से कर देंगे मिक्स। मैंने आपसे बता दिया, अगर आपके पास में इस टाइप का देलिया नहीं है तो आप कोई स्टील की कटोरी भी ले सकते हैं इसकी जगह पर, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ऐसा नहीं है कि कोई नुस्खा बनाने के लिए आप पहले परेशान हो उसके बाद वो नुस्खा बने। चलिए अब यहाँ पे मैंने सारी चीज़ें मिक्स कर दी हैं। अब इसके बाद में हम इसमें दो कपूर और रख देंगे। दोस्तों आपने कभी देखा है जैसे कि जब हवन कराते हैं आप अपने घर में तो उसकी खुशबू कितनी अच्छी निकलती है और उससे मच्छर भी भाग जाते हैं। तो इसी टाइप से इससे भी खुशबू निकलेगी और आपके घर से मच्छर भाग जाएंगे। तो आप इस तरीके से नुस्खा तैयार करके और इसको जला दीजिए। तो ये देखिए ये जलने लगा है। और अब आप क्या करें, ये देखिए इस तरीके से अब उसमें से अब देख आप देख सकते हैं कि इसमें से जो धुआं निकल रहा है, यही धुआं आपके पूरे घर में खुशबू के रूप में आपको तो अच्छी लगेगी लेकिन मच्छरों को अच्छी नहीं लगेगी। आप खुद देखना अपनी आंखों से, मच्छर अगर बैठे होंगे ना तुरंत भागन भागने लगेंगे बाहर के लिए। तो आप क्या करें, इस तरीके से जला करके और एक प्लेट में इस दिए को रखिएगा और पूरे घर में आप इस दिए को घुमा दें, पूरे घर में। और उससे पहले जब दिए घुमाए तो उससे पहले आप अपने घर की दरवाज़ा खिड़की सब बंद कर दें। पंद्रह मिनट के लिए दरवाज़ा खिड़की बंद कर दें और इस दिए को पूरे घर में घुमा दें और उसके बाद में दरवाज़ा खिड़की यानी कि खिड़की खोल दें, दरवाज़ा नहीं। तो आप देखना आपके मच्छर आपके घर से सब गायब हो जाएंगे, एक एक कोने के मच्छर चले जाएंगे। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से इसमें से धुआं निकल रहा है। और दोस्तों इसकी जो स्मेल आ रही है बहुत तेज़ स्मेल आ रही है। जब आप इसको यूज करेंगे तो इसका आप खुद देखेंगे रिजल्ट, आपको देन देर पाँच मिनट में इसका रिजल्ट दिख जाएगा। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से ये इसका धुआं निकल रहा है और साथ ही साथ इसमें अजवाइन का और लहसुन का और कपूर का सबकी जो खुशबू है ना बहुत तेज़ आ रही है।
तो दोस्तों इस तरीके से आप इस नुस्खे को यूज करिए। और दोस्तों ये नुस्खा मैं रोज़ यूज करती हूँ नियम से, ताकि एक भी मच्छर नहीं लगे। और पहले से ही आप सेफ्टी पूर्वक चलेंगे तो आपको कोई भी बीमारी भी नहीं आएगी। तो इस तरीके से पूरे घर में इस दिए को घुमाइएगा और फिर आप इसे एक जगह पर रख दीजिए। और ऐसी जगह पर रखना जहाँ कहीं भी पर्दे वगैरह ना हो, कपड़े वगैरह ना हो, तो आप एक जगह पर इसको रख लीजिए और इसको जलने दीजिए। आप देखना पूरी रात आराम से आपकी कट जाएगी और एक भी मच्छर नहीं लगेगा। इसको मैं खुद भी यूज करती हूँ इस नुस्खे को। तो चलिए दोस्तों, वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करिए, दोस्तों शेयर करिए, चैनल सब्सक्राइब करिए। मैं मिलती हूँ नई वीडियो के साथ नए नुस्खे के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।